नमस्कार दोस्तों, ये syllabus है यूपीएससी मुख्य परीक्षा के लिए लोक प्रशासन वैकल्पिक विषय पाठ्यक्रम पेपर फर्स्ट। जो लोक प्रशासन विषय है, वैकल्पिक विषय, ये उसका मैंने हिंदी में जो ट्रांसलेशन करा है, क्योंकि जो इस सब्जेक्ट से संबंधित जो विषय है वो इंग्लिश में है ज़्यादातर, हिंदी में कहीं नहीं है, इसलिए मैंने इसे हिंदी में ट्रांसलेट करा है। तो इसके सभी बिंदुओं को जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं जो लोक प्रशासन जो वैकल्पिक विषय है, ये मतलब है क्या चीज़, लोग इसको चुनते हैं या नहीं चुनते हैं, चुनते हैं तो क्यों और क्या किस लिए। दोस्तों, जब कोई यूपीएससी की तैयारी करता है तो सिंपल सी बात है, वो हर जगह ये बोलता फिरता है मैं तो आईएएस बनूंगा, आईएएस बनूंगा, आईपीएस बनूंगा, या मोस्टली यही चलन है। तो लोग जो मतलब जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं या ज़्यादातर जो अलग विषय से हैं, ह्यूमैनिटी सब जो आर्ट्स साइड से जो नहीं होते हैं, वो जब यूपीएससी में उतरते हैं तो सबसे पहले टारगेट बनाते हैं लोक प्रशासन विषय को। वो कहते हैं कि जब हमें भविष्य में आईएएस ही बनना है और हमारा बैकग्राउंड तो कुछ और है, पर हमें लेना उसी विषय को चाहिए जो विषय, जिस विषय पे हमें काम कर रहे हैं, ज़्यादातर ज़्यादातर के विषय में कहूँगा, क्योंकि फिर बाद में जब वो उतरते हैं या जब इंस्टीट्यूट एरिया में जाते हैं, वो दोस्तों से मिलते हैं, तब उनकी विचारधारा बदलती है कि ये कुछ और ही गेम है, ये वो गेम नहीं है कि आपने जो सोचा उसी को लेके चलो। पर जब वो अनुभवी लोगों से मिलते हैं इंस्टीट्यूट में जाकर, या फिर जो एक दो बार एग्ज़ाम दे चुके होते हैं, तब वो बताते हैं कि नहीं, ऐसा मत सोचो कि वैकल्पिक विषय लोक प्रशासन ही लो, उसमें ये स्ट्रेटजी होती है, ये करना चाहिए, ये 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 सब बाद में होते हैं। पर आज हम अध्ययन करेंगे लोक प्रशासन के बारे में। इसके अंतर्गत दोस्तों जो है सभी विषयों को 20-20 परसेंट लिया गया है। आप चाहे पॉलिटिकल ले लीजिए 20 परसेंट, इकोनॉमिक्स ले लीजिए 20 परसेंट, समाजशास्त्र ले लीजिए 20 परसेंट, और इसी तरीके से थोड़ा सा ज्योग्राफी की भी ले लीजिए इंडिया, और फिर जो 20 परसेंट जो आता है इसके अंदर वो आता है प्रशासन की व्यवस्था। कि व्यवस्था पुराने टाइम पे क्या थी, अब टाइम पे कर क्या है। आप कलेक्टर बनते हो, आपको एक सिचुएशन दी जाएगी, केस स्टडी दी जाएगी कि आप इस जिले में कलेक्टर के पद पे हो या उच्च अधिकारी के पद पे हो, आपकी प्रशासन की व्यवस्था सरकार द्वारा ये तय की गई है, परंतु आपको उसको सही चलाने के लिए आपको वो व्यवस्था सही नहीं बैठ रही, तो आप इस स्थिति में क्या करोगे। तो ये सिचुएशन वगैरह इसमें दी जाएगी। और इसके अंदर जो है कुछ विचारक भी आएंगे। दोस्तों अभी तक जो देखा जाए दोस्तों, जो 2014, 2015 में, जो 2013 में भी जो लोक प्रशासन विषय जो है वैकल्पिक विषय, इसका रिजल्ट थोड़ा सा डाउन नीचे आया है।
क्योंकि लोग इसके अंदर जो गए थे वो ओवर कॉन्फिडेंस में गए थे कि अरे ये तो हम कर देंगे, पर जब बाद में पता चला जिसका पेपर जो आया था वो काफ़ी अलग ही आया था, डीपली आया था। पर अभी 2016 जो है उसमें ये अच्छा रिजल्ट इस बार लेकर आया है, भविष्य में शायद अच्छा रिजल्ट लेकर आए। तो अगर जो लेना चाहते हैं ये उनके लिए है, जिन्हों जो जिन्होंने चूज़ करा हुआ है, सोचा हुआ है कि हम लोक प्रशासन विषय ही वैकल्पिक बनाएंगे, तो उनके लिए ये है। आइए जानें इनके सभी विषयों को हिंदी माध्यम में। प्रशासनिक सिद्धांत, पहला है परिचय। इसके अंतर्गत लोक प्रशासन का अर्थ, दायरा और महत्व, लोक प्रशासन की विल्सन की दृष्टि, अनुशासन का विकास और इसकी वर्तमान स्थिति, नया लोक प्रशासन, सार्वजनिक विकल्प, दृष्टिकोण, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण की चुनौतियां, सुशासन, इसके अंतर्गत है अवधारणा और अनुप्रयोग, नया सार्वजनिक प्रबंधन। दूसरा पॉइंट्स है, आप इसको पार्ट समझ लीजिए, लेसन, ये दूसरा पार्ट है इस प्रशासन, प्रशासनिक विचार। इस पार्ट के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ हमें पढ़ना है या, या क्या पढ़ना चाहिए तैयारी के लिए, वो है वैज्ञानिक प्रबंधन और वैज्ञानिक प्रबंधन आंदोलन, शास्त्रीय सिद्धांत, वेवर के नौकरशाही मॉडल, इसकी आलोचना और पोस्ट वेवरियन विकास, गतिशील प्रशासन, इसके अंतर्गत मैरी पार्कर फोलेट और मानव संबंध स्कूल जो है इनके अंतर्गत एल्टन मेयो और अन्य, और, और इसका अगला कार्यकारी, इसके अंतर्गत है सी आई बर्नार्ड के कार्य, साइमन के निर्णय लेने वाले सिद्धांत, साझेदारी प्रबंध जो इनके विचारक हैं R Lichten, C R Grierson, D McCreer. तीसरा पॉइंट है, तीसरा पार्ट जो है प्रशासनिक व्यवहार, इसके अंतर्गत क्या मुख्य, मुख्य बिंदु है, प्रक्रिया और निर्णय लेने के तरीकों, संचार, मनोबल, प्रेरणा सिद्धांत, सामग्री, प्रक्रिया और समकालीन नेतृत्व के सिद्धांत, पारंपरिक और आधुनिक। चौथा पार्ट है संगठन, इसके अंतर्गत क्या पढ़ना चाहिए, सिद्धांत, सिस्टम, आकस्मिकता, संरचना और रूप, मंत्रालयों और विभागों, निगमों, कंपनियां, बोर्ड और आयोग, तटस्थ और सलाहकार निकाय, मुख्यालय और फील्ड संबंध, नियामक अधिकारी, सार्वजनिक निजी साझेदारी।
पांचवा पाठ है जवाबदेही और नियंत्रण, जवाबदेही और नियंत्रण की अवधारणा। इसके अंतर्गत जो मुख्य बिंदु आते हैं वो है प्रशासन पर विधान, कार्यकारी और न्यायिक नियंत्रण, नागरिक और प्रशासन, मीडिया, रुचि समूहों, स्वैच्छिक संगठनों की भूमिका, नागरिक समाज, नागरिकों के चार्टर्स, सूचना का अधिकार, सामाजिक ऑडिट। आगे और जाने दोस्तों। छठा है प्रशासनिक कानून। इस पाठ के अंतर्गत जो आते हैं मुख्य बिंदु जो तैयार करना चाहिए, अर्थ, दायरा और महत्व। प्रशासनिक कानून पर डिक्सी, प्रत्यायोजित विधान, प्रशासनिक न्यायाधिकरण। सातवां पाठ है तुलनात्मक लोक प्रशासन। इसके अंतर्गत जो आते हैं बिंदु, प्रशासनिक प्रणाली को प्रभावित करने वाले ऐतिहासिक और सामाजिक कारक, विभिन्न देशों में प्रशासन और राजनीति, तुलनात्मक लोक प्रशासन की वर्तमान स्थिति, पारिस्थितिकी और प्रशासन मॉडल और उसकी आलोचना। आठवां पाठ है विकास गतिशीलता। इसके अंतर्गत जो मुख्य बिंदु आते हैं वो है विकास की अवधारणा, विकास प्रशासन की प्रोफाइल बदलना, एंडी विल्फेट थीसिस, नौकरशाही और विकास, बाजार की बहस से बना मजबूत राज्य, विकासशील देशों में प्रशासन पर उदारीकरण का प्रभाव, महिला और विकास, स्वयं सहायता समूह आंदोलन। नौवां है दोस्तों पाठ कार्मिक प्रशासन। ये दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये हर जगह हर जगह यूज होता है। ये ये जो पार्ट है वो आपके प्री में भी आता है और हो सके तो सब चारों मेन में कहीं पे भी आ सकता है। ये मानव संसाधन विकास का महत्व, भर्ती परीक्षण, कैरियर की उन्नति, स्थिति, वर्गीकरण, अनुशासन, प्रदर्शन मूल्यांकन, पदोन्नति, वेतन और सेवा शर्तें, नियोक्ता कर्मचारी संबंध, शिकायत निवारण तंत्र, आचार संहिता, प्रशासनिक नैतिकता। दसवां पाठ है दोस्तों सार्वजनिक नीति। इसके अंतर्गत के बिंदु हैं नीति बनाने और उनकी आलोचना के मॉडल, अवधारणा, योजना, कार्यान्वयन, निगरानी, मूल्यांकन और समीक्षा और उनकी सीमाओं की प्रक्रिया, राज्य सिद्धांत और सार्वजनिक नीति करना करने। ग्यारहवां पाठ है प्रशासनिक सुधार की तकनीकों। इसके अंतर्गत जो आते हैं संगठन और तरीके, कार्य अध्ययन और कार्य प्रबंधन, ई गवर्नेंस और सूचना प्रौद्योगिकी, प्रबंधन सहायता उपकरण जैसे नेटवर्क विश्लेषण, M I S, P E R T, C P M.
वित्तीय प्रशासन, बारहवां पाठ, इसके अंतर्गत विषय आते हैं मौद्रिक और वित्तीय नीतियाँ, सार्वजनिक ऋण और सार्वजनिक ऋण बजट, प्रकार और रूप, बजटीय प्रक्रिया, वित्तीय जवाबदेही, लेखा और लेखा परीक्षा।